परिचय। क्या हुआ जैक? तुम इतने गंभीर क्यों दिखाई दे रहे हो? आज अहमदाबाद में भारत और पाकिस्तान के बीच क्रिकेट मैच है और मैं वहाँ सजीव मैच देखने जाना चाहता हूँ, लेकिन मेरे माता-पिता इसकी अनुमति नहीं दे रहे हैं तो मैं इसे कैसे देख सकता हूँ? अच्छा जैक, तुम अपने घर में बैठकर इसे टीवी पर सजीव देख सकते हो। दोस्तों, हम जानते हैं कि संचार के विभिन्न साधनों, टेलीविज़न, समाचार पत्र और इंटरनेट ने दुनिया को छोटा बना दिया है। इसीलिए आइए हम संचार के साधनों के बारे में विस्तार से कुछ और जानकारी प्राप्त करें। आओ सीखें। समाचार पत्र को समझना, पत्र और telegram के बारे में बताना, रेडियो और टेलीविज़न के बारे में जानना, टेलीफोन, पेजर और मोबाइल फ़ोन के बारे में बता पाना, टेलेक्स, फैक्स, इंटरनेट और ईमेल के बारे में जानना। समाचार पत्र। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आमतौर पर हम देखते हैं कि हमारे घरों में नियमित समाचार पत्र आता है, लेकिन इसका उपयोग क्या है? वास्तव में इसके माध्यम से कागज़ पर छपे शब्दों और चित्रों के माध्यम से दुनिया के बारे में सूचना प्राप्त करते हैं। इसके कई भाग होते हैं, जैसे राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, खेल, व्यापार की खबरें और मौसम का हाल। हम जानते हैं कि इसमें आपके लिए भी एक खास भाग होता है, जिसमें कहानियाँ, कविताएँ, चुटकुले और पहेलियाँ प्रकाशित होती हैं। पत्र। आइए अब संचार के एक दूसरे साधन पत्र के बारे में जानें। इस मुद्रित रेखा के नीचे न लिखें। आप जानते हैं कि पत्र संवाद का लिखित माध्यम होता है। साधारणतः इसका प्रयोग दुनिया के किसी भी स्थान में रहने वाले लोगों के बीच सूचना के आदान प्रदान के लिए होता है। अंतर्देशीय पत्र, हवाई तार और पोस्ट कार्ड पत्र के विभिन्न प्रकार हैं। आइए इनके बारे में विस्तार से जानें। पत्रों के प्रकार। आइए अंतर्देशीय पत्रों से शुरू करते हैं। अंतर्देशीय पत्र एक हल्के नीले रंग का डाक टिकट लगा कागज़ होता है, जिसमें संदेश लिखा जाता है और इसे एक खास तरीके से मोड़ा जाता है।
आइए अब हवाई तार के बारे में जानें। हवाई तार भी एक प्रकार का अंतर्देशीय पत्र होता है, जिसे हवाई जहाज़ से भेजा जाता है। अन्य प्रकार के पत्रों को पोस्ट कार्ड कहते हैं। पोस्ट कार्ड एक पीले रंग के कागज़ पर लिखकर सूचनाओं के आदान प्रदान का माध्यम होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ पत्र हमारे पास बहुत शीघ्रता से पहुँचते हैं? इन्हें telegram कहते हैं। telegram. telegram भी संचार का एक साधन होता है। telegram में संक्षिप्त संदेश होता है, जिसे किसी दूर के स्थान पर शीघ्रता से भेजा जा सकता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि telegram के द्वारा बहुत छोटे संदेश भेजे जाते हैं और लोगों को उनके शब्दों के हिसाब से हर शब्द के पैसे देने पड़ते हैं। रेडियो और टेलीविज़न। लेकिन क्या आपने उन लोगों के बारे में सोचा है जो पढ़ नहीं सकते? फिर वे दुनिया से कैसे जुड़ते हैं? जो लोग पढ़ना नहीं जानते, वो रेडियो और टेलीविज़न के माध्यम से दुनिया के बारे में समाचार प्राप्त कर सकते हैं। हम रेडियो पर समाचार और अन्य दूसरे कार्यक्रम, जैसे कि गीत सुन सकते हैं। दूसरी तरफ़ टेलीविज़न संचार का एक श्रव्य दृश्य माध्यम है। ऐसा माध्यम जिससे हम दुनिया में होने वाली घटनाओं को देख और सुन सकते हैं। घर पर बैठे बैठे ही हम टेलीविज़न पर गीत, फ़िल्में, समाचार, शिक्षाप्रद कार्यक्रम और खेल देख सकते हैं। टेलीफोन। आइए अब हम संचार के एक अन्य संचार माध्यम टेलीफोन की तरफ़ बढ़ें। वास्तव में टेलीफोन का प्रयोग टेलीफोन के तारों की सहायता से संदेश के आदान प्रदान के लिए किया जाता है। यह हमें दुनिया के किसी स्थान पर बैठे हुए व्यक्ति से बात करने में मदद करता है। दिन प्रतिदिन तकनीकी में होने वाले विकास के साथ टेलीफोन का स्थान पहले पेजर ने लिया और उसके बाद मोबाइल फ़ोन ने। आइए अब इनके बारे में और जानें। पेजर और मोबाइल फ़ोन। पेजर एक यंत्र होता है जो आने वाले सतर्कता संदेश और या संक्षिप्त संदेश को ग्रहण करता है। यह यंत्र उन लोगों के लिए उपयोगी है जिन्हें किसी के टेलीफोन कॉल आने की उम्मीद हो और वो कॉल लेने के लिए या तत्काल वापस कॉल करने के लिए टेलीफोन यंत्र के पास उपलब्ध ना हो। लेकिन जल्दी ही मोबाइल फ़ोन बाज़ार में आ गया और ज़्यादा बेहतर तकनीक होने के कारण उसने पेजर का स्थान ले लिया। मोबाइल फ़ोन की सहायता से हम कहीं भी स्थित व्यक्ति से बात कर सकते हैं और उसे संदेश भी भेज सकते हैं।
इन फ़ोन को टेलीफोन की तारों की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए इन्हें लेकर हम हर जगह जा सकते हैं। टेलेक्स। टेलेक्स एक अन्य संचार माध्यम है जो टेलीप्रिंटर की सहायता से मुद्रित संचार की सुविधा उपलब्ध कराता है। टेलीप्रिंटर ऐसे यंत्र होते हैं जो एक दूसरे से केबल संजाल से जुड़े होते हैं। इस यंत्र में संदेश का टंकण करने के लिए एक कुंजी पटल होता है। एक तरफ़ की मशीन पर संदेश टंकित किया जाता है और दूसरे तरफ़ के यंत्र पर टंकित होता है। प्राप्तकर्ता एक कागज़ पर मुद्रित संदेश को पा सकता है, लेकिन ये सब संचार के सामान्य साधन हैं। आइए अब संचार के कुछ आधुनिक साधनों पर नज़र डालते हैं। फैक्स और इंटरनेट। संचार का पहला आधुनिक साधन प्रतिकृति या फैक्स है। वास्तव में यह एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है जो पत्र, आकृति और रेखा चित्र को हस्तलिखित या मुद्रित रूप में तत्काल भेजता है। क्या आप जानते हैं कि फैक्स मशीन कैसे काम करती है? टेलीफोन के तारों के प्रयोग से फैक्स मशीन किसी दस्तावेज़ की हूबहू प्रति को प्राप्तकर्ता मशीन तक भेजती है। इलेक्ट्रॉनिक मेल या पत्र, जिनका लोकप्रिय नाम ईमेल है, भी संचार का आधुनिक साधन है। यह कार्यालयों में लोकप्रिय है। यह कंप्यूटर और इंटरनेट के माध्यम से टंकित संदेश भेजने का आधुनिक या विकसित तरीका है। यह संदेश को सचमुच ही बहुत तेज़ी से भेजते हैं, करीब कुछ ही सेकंड के अंदर। इंटरनेट की सहायता से होने वाले वॉइस चैट और वीडियो चैट भी संचार के आधुनिक साधन हैं। हमने क्या चर्चा की? समाचार पत्र हमें कागज़ पर मुद्रित शब्द और चित्र के माध्यम से सूचना देता है। पत्र कलम की सहायता से कागज़ पर लिखा संदेश होता है। अंतर्देशीय पत्र, हवाई तार और पोस्ट कार्ड विभिन्न प्रकार के पत्र होते हैं। टेलीविज़न हमें दुनिया को देखने और सुनने में सहायता करता है। टेलीफोन और मोबाइल फ़ोन से हम दुनिया में किसी भी स्थान पर स्थित व्यक्ति से बात कर सकते हैं। टेलीफोन की तारों के माध्यम से भेजे गए टंकित या लिखित संदेश को प्रतिकृति या फैक्स कहते हैं। कंप्यूटर और इंटरनेट के माध्यम से भेजे गए टंकित संदेश को ईमेल कहते हैं।